पूर्णांकों का गुणधर्म। छात्रों, यदि हम दो पूर्ण संख्याओं को जोड़ें तो योग क्या होगा? आइए देखें। रोहन के पास छह गेंदें हैं। उसके मित्र सोहन के पास पाँच गेंदें हैं। उनके पास कुल मिलाकर कितनी गेंदें हैं? जी हाँ, उनके पास कुल ग्यारह गेंदें हैं। इस उदाहरण से हम देख सकते हैं कि दो पूर्ण संख्याओं का जोड़ भी एक पूर्ण संख्या होती है। हम देख सकते हैं कि पूर्णांक का जोड़ पूर्णांक ही प्रदान करता है। अतः पूर्णांक योग संक्रिया के नियम के सापेक्ष संवृत्त होते हैं। रीना को देखो, उसके पास पाँच चॉकलेट्स हैं। यदि वो तीन चॉकलेट्स अपने भाई को दे देती है तो उसके पास अब कितनी चॉकलेट बचेगी? जी हाँ, आप सही हैं, उसके पास दो चॉकलेट्स बचेंगी। इस उदाहरण से हमने देखा कि दो पूर्णांक का कि दो पूर्णांकों का व्यवकलन भी एक पूर्णांक होता है। अतः पूर्णांक व्यवकलन की संक्रिया के नियम के सापेक्ष संवृत्त होते हैं। सामान्य तौर पर किन्हीं भी दो पूर्णांकों को a और b के लिए a जमा b एक पूर्णांक होता है। इसी प्रकार किसी भी दो पूर्णांकों a और b के लिए a घटा b एक पूर्णांक होता है।